नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel MajorTarget में, जिसका एकमात्र उद्देश्य है बिहार में टॉपर देना। जी हाँ दोस्तों, नज़र को बदलो तो नज़ारे बदल जाते हैं, नज़र को बदलो तो नज़ारे बदल जाते हैं, सोच को बदलो तो सितारे बदल जाते हैं, नज़र को बदलो तो नज़ारे बदल जाते हैं, सोच को बदलो तो सितारे बदल जाते हैं। अरे दोस्त, अरे छात्र, कश्तियाँ बदलने की ज़रूरत नहीं, कश्तियाँ बदलने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ दिशा को बदलो, किनारे खुद ब खुद बदल जाते हैं, सिर्फ दिशा को बदलो, किनारे खुद ब खुद बदल जाते हैं। जी हाँ छात्रों, बस आपको अपने पारंपरिक पढ़ाई के साथ सब्सक्राइब करना है MajorTarget चैनल को। यदि आप चैनल पर नए हैं तो MajorTarget चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने स्टडी की दिशा को बदलें, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें, क्योंकि इन सारे वीडियोज में ऐसे प्रश्नों का समावेश किया गया है जो 100% आपके परीक्षा में आएंगे। जो 10 साल का जो क्वेश्चन बैंक का हम लोगों ने निचोड़ निकाला है, उससे ये स्पष्ट होता है कि ये सारे प्रश्न निश्चित रूप से आपके परीक्षा में आएंगे और आपको बिहार बोर्ड का टॉपर बनाएंगे। तो वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे। ये सारे काफ़ी महत्वपूर्ण सब्जेक्टिव प्रश्न है जो, जो कि कुछ न कुछ ऑब्जेक्टिव में भी आपको अच्छा खासा योगदान देंगे अंक को बनाने में। दोस्तों, तो वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो अपने दिशा को बदले स्टडी का, पारंपरिक दिशा के साथ साथ मेजर, MajorTarget चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों के बीच शेयर करना ना भूलें। जी हाँ दोस्तों, सभी अंकों की तरह इस अंक में भी आपको मोटिवेशनल शायरी का तड़का मिलेगा दोस्तों। तो फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं इस वीडियो का पहला महत्वपूर्ण प्रश्न जो 100% आपके 2022 के बोर्ड परीक्षा में आएगा। दोस्तों ये रहा आपके बीच, गुप्त मतदान क्या है? जी हाँ दोस्तों, गुप्त मतदान मतदाता प्रत्याशियों के बीच अपने पसंद के प्रत्याशियों के चुनाव चिन्ह के पर बटन दबाकर, या आजकल मोहर भी लगा देते हैं, पुराने ज़माने में मोहर लगाते थे बैलेट पेपर पर, उसको बैलेट पेपर कहते थे, और ईवीएम पर बटन दबाया जाता है जो नीला बटन होता है, दबाकर यह मत देते हैं, अपना मत को देते हैं। यह मत, मतदान गुप्त मत रहता है, इसलिए इसको गुप्त मतदान कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, आजकल बिहार में जो कि जो कि मुखिया पंचायत चुनाव, त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की बिगुल बज चुकी है, तो हम लोग जो भी 18 वर्ष से अधिक उम्र के होते हैं उनको मत देने का अधिकार सरकार देती है, और वो लोग क्या करते हैं, गुप्त मतदान देते हैं। किसी भी सरकारी स्कूल या अन्य स्थल पर एक पोलिंग बूथ बनाया जाता है, जहां पर जाते हैं उसके अंदर में क्या होता है दोस्तों, एक कंपार्टमेंट बनाया जाता है और उसमें ईवीएम या बैलेट पेपर रखा जाता है, जिस पर कि वो, वो मतदाता जाकर के नीला बटन दबा देता है या बैलेट पेपर पर एक स्वस्तिक चिन्ह के मोहर को लेकर मोहर मार देता है और उसे बैलेट बॉक्स में रख लेता है। ईवीएम में तो खुद ब खुद वो वोट काउंट हो जाता है, गिनती हो जाता है, वोटिंग हो जाता है, तो की आवाज़ आता है। तो वो जो वोट होता है वो कैसा होता है दोस्तों, गुप्त होता है, उसे कोई भी नहीं जान पाता, वो व्यक्ति सिर्फ जानता है, उसके अलावा उस वोट को कोई नहीं जान पाता, इसलिए वो कैसा मतदान कहलाता है दोस्तों, गुप्त मतदान कहलाता है। तो फिर चलते हैं अगले प्रश्न पर दोस्तों, ये रहा आपके बीच, धात्विक खनिज तथा अधात्विक खनिज में अंतर स्पष्ट करें। जी हाँ दोस्तों, धात्विक खनिज जैसा नाम से ही पता है, इसे गलाने पर धातु की प्राप्ति होगी और अधात्विक खनिज को गलाने पर धातु की प्राप्ति नहीं होगी, अधातु की प्राप्ति होगी। जैसे अभ्रक हो गया और ये धात्विक खनिज से जैसे लोहा हो गया, निकेल हो गया, ये कठोर और चमकीले होते हैं और ये इसमें चमक नहीं होती है। कुछ अपवाद भी होते हैं, जैसे ग्रेफाइट में चमक होता है, आयोडीन में चमक होता है, ये अधात्विक खनिज होते हैं। ये प्राय आग्नेय चट्टानों में पाए जाते हैं और ये प्राय परतदार या अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। इसे पीट कर तार बनाया जा सकता है। इसको यहाँ पर क्या होगा, इसके तार बनाए जा सकते हैं या इसके सीट बनाए जा सकते हैं। ये आघातवर्ध और तन्य होते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों कि ये जो धात्विक खनिज होते हैं आघातवर्ध, यानी पीटने पर बढ़ेंगे और इसके तार खींचे जा सकते हैं। जो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आघातवर्ध और तन्य। उसी जगह पर अधात्विक खनिज जो होते हैं क्या होते हैं, आघातवर्ध और तन्य नहीं होते हैं। धात्विक खनिज के उदाहरण हम लोग ले सकते हैं, जैसे लोहा ले सकते हैं, निकेल ले सकते हैं। उसी जगह पर अधात्विक खनिज के उदाहरण ले सकते हैं, कोयला ले सकते हैं, कार्बन का रूप है, पेट्रोलियम ले सकते हैं, ठीक है, अभ्रक ले सकते हैं। ये सब क्या है दोस्तों, अधात्विक खनिज के उदाहरण है। तो इस प्रकार हम लोग देखते हैं जो धातु और अधातु में जिस तरह का अंतर हम लोग केमिस्ट्री में पढ़ते हैं, उसी तरह का ये धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज में अंतर होता है, जो कि हमारा ये सोशल साइंस का एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। आप सारे प्रश्नों को ए टू जेड पूरे कंसंट्रेशन के साथ देखेंगे। ये बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। पिछले दस साल के अनुभव के आधार पर, पिछले दस साल में परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों के निचोड़ के आधार पर, निष्कर्ष के आधार पर। तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। ये रहा आपके बीच, योजना आयोग पर एक टिप्पणी लिखे। जी हाँ दोस्तों, योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950 को हुआ था। अनेकों बार ये ऑब्जेक्टिव में पूछा जा चुका है कितने कब हुआ था, 15 मार्च 1950 को किया गया था। योजना आयोग के जो पदेन अध्यक्ष होते हैं वो भारत के प्रधानमंत्री, जो भी प्रधानमंत्री बनेगा दोस्तों वो योजना आयोग का खुद ब खुद क्या हो जाएगा, अध्यक्ष हो जाएगा। और योजना आयोग का कामकाज अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की देखरेख में होता है। यदि अध्यक्ष नहीं रहेगा उपस्थित तो कौन देखेगा, उपाध्यक्ष। इसकी सहायता के लिए आठ सदस्यीय टीम होती है। एक जनवरी 2015 को माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ही थे तब प्रधानमंत्री, अभी भी हैं। तो उन्होंने क्या किया, योजना आयोग के नाम को बदलकर क्या कर दिया दोस्तों, नीति आयोग। अभी जो आ, हमारी नई शिक्षा नीति आ रही है 2021-22, वो क्या किसके द्वारा आ रही है, नीति आयोग के द्वारा आ रही है, योजना आयोग के द्वारा नहीं। ये भी काफी महत्वपूर्ण है। कब योजना आयोग का नाम बदला, एक जनवरी 2015। पहले उसका नाम <clears throat> योजना आयोग था, अब उसका नाम क्या है, तो नीति आयोग है। तो इसके द्वारा इसके अध्यक्ष कौन होते हैं, तो प्रधानमंत्री होते हैं। कितने सदस्य होते हैं, तो आठ सदस्य होते हैं। तो ये सारे बहुत सारे ऑब्जेक्टिव आ रहे हैं और काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है योजना आयोग को। इसको आप पूरी तरह से अपने दिमाग पर उतार लीजिए ताकि आप इसको परीक्षा में आसानी से लिख सकें। तो चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न पर। ये रहा अगला प्रश्न आपके लिए, रेशम मार्ग क्या है? जी हाँ दोस्तों, ये रेशम मार्ग है, रेशम मार्ग ये क्या है दोस्तों, रेशम मार्ग। रेशम मार्ग क्या है?
तो जैसा कि नाम से ही पता है, सिल्क वे या सिल्क रूट या रेशम मार्ग हम लोग कहते हैं अंग्रेजी में। वह मार्ग जिससे प्राचीन समय में चीन, मध्य एशिया, चीन और मध्य एशिया तथा यूरोप के बीच व्यापार होता था। चीन और मध्य एशिया से कहाँ व्यापार होता था? यूरोप। चीन भी एशिया का ही देश है, भारत भी एशिया का देश है और मध्य एशिया में पड़ता है। और यूरोप के देश जैसे इंग्लैंड, हॉलैंड, पुर्तगाल, इन सब देशों के बीच क्या चीज़ का व्यापार होता था? रेशम, रेशम का। मुख्य रूप से रेशम कहाँ से जाता था दोस्तों? चीन से जाता था। आपको पता ही होगा कि चीन में ही रेशम की खोज हुई। जो वहाँ के राजा थे उसकी वो बागान में चाय पी रहे थे और अचानक से क्या हो गया, उसके चाय के बागान में वो बगीचा में घूम रहा था और जो रेशम का कोकून था वो गिर गया। उसके बाद जब उसने उठाकर उसे देखा तो उससे क्या निकली, एक धागे के रूप में निकली। तो उस चीज़ को चीन के राजा ने किसी से भी नहीं बताया और काफ़ी दिनों तक वो रेशम का व्यापार करते रहे। किस मार्ग से? जिस मार्ग से करते रहे उस मार्ग को क्या कहा गया? रेशम मार्ग कहा गया। चीन इसी रेशम मार्ग से यूरोप रेशम पहुंचाता था, इसलिए इस मार्ग को रेशम मार्ग कहा गया। तो एक यहाँ पर और एक ऐतिहासिक इतिहास की कहानी निकल के आ रही थी कि रेशम की खोज कहाँ हुई? चीन हुई और ओकेजनली हो गया था, चाय के कप में वो गिर गया था और चीन ने और चीन के राजा ने क्या किया, उसको बताया नहीं कि किस तरह से रेशम को तैयार किया जाता है और काफ़ी सालों तक वो खुद ब खुद अकेला मोनोपोली बिजनेस रेशम का करता रहा। किस मार्ग से? रेशम मार्ग से। किसके साथ? यूरोपीय देशों के साथ, यूरोप महादेश के देशों के साथ। तो ये एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। तो हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न ये रहा आपके बीच दोस्तों, पांचवा प्रश्न आज के लिए, प्रति व्यक्ति आय क्या है? इसको हम लोग बोलते हैं पीसीए। जी हाँ दोस्तों, पर कैपिटा इनकम, प्रति व्यक्ति आय, पर कैपिटा इनकम क्या है? किसी देश की कुल जनसंख्या राष्ट्रीय में जब राष्ट्रीय उस देश की ज, कुल जनसंख्या किसी देश की राष्ट्रीय आय में जब उस देश की कुल जनसंख्या से भाग दिया जाता है तो जो शेषफल बचता है, शेषफल नहीं दोस्तों, यहाँ पर हम लोग क्या बोलेंगे, भागफल। ये शेषफल गलत है, यहाँ पर क्या बोलेंगे दोस्तों, भागफल। जो भागफल बचता है या जो भागफल आता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, उसको हम लोग प्रति व्यक्ति आय बोलते हैं। प्रति व्यक्ति आय के लिए हम लोग क्या बोलते हैं, नेशनल इनकम, एनआई, मतलब देश की आमदनी, देश में कितना आमदनी किया और उसके बाद उसको भाग किया चीज से देंगे, टोटल पॉपुलेशन से। तो क्या निकलेगा हम लोग का, पीसीए निकलेगा, पर कैपिटा इनकम। प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए क्या करेंगे, देश की पूरी आमदनी को और टोटल पॉपुलेशन यानी कि कुल जनसंख्या, कुल आमदनी यानी कुल आय, राष्ट्रीय आय को हम लोग क्या कर देंगे, टोटल पॉपुलेशन यानी कुल जनसंख्या से भाग दे देंगे, तो क्या निकलेगा, per capita income, per capita income यानी कि प्रति व्यक्ति आय निकल जाएगा दोस्तों। तो जिस देश की प्रति व्यक्ति आय जितनी अधिक होती है वह देश उतना ही अधिक विकसित होता है। जैसे अभी हमारा नॉर्वे, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ये सब देश क्या है, बहुत अधिक विकसित है। जापान, क्योंकि उनकी प्रति व्यक्ति आय अधिक है। भारत की प्रति व्यक्ति आय दस हज़ार पाँच सौ यानी कि लगभग एक लाख छब्बीस हजार रुपये है। तो इसका एक डाटा है दोस्तों कि जिस देश की भी आमदनी फोर पॉइंट फाइव थ्री यानी चार लाख तिरपन हजार से अधिक होती है वो विकसित देश की श्रेणी में आते हैं।
और जिसकी उससे कम होती है वो विकासशील देश की श्रेणी में आती है। तो भारत की प्रति व्यक्ति आय अभी कितनी है दोस्तों? 1.26 लाख पर ईयर, यानी कि एक लाख छब्बीस हजार पर प्रति वर्ष है। तो ये क्या है? विकासशील देश की श्रेणी में है। तो चार लाख तिरपन हजार लगभग हम लोगों को यहाँ से अभी भी तीन गुना से साढ़े तीन गुना तक बढ़ना पड़ेगा, तब हम विकसित देश की श्रेणी में आ सकते हैं दोस्तों। भारत में सबसे अधिक जो प्रति व्यक्ति आय गोवा गोवा राज्य की है, वो करेंट डाटा के अनुसार। लेकिन यदि हम लोग जो अपने एनसीईआरटी के बुक में दिया गया है डाटा, उस डाटा को लेंगे तो पंजाब की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है दोस्तों। 2004 की डाटा दी गई है, पंजाब की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है दोस्तों। उसी जगह पर हम लोग अलग राज्य की बात करेंगे जिसको हम लोग बोलते हैं बीमारू राज्य, जिसमें बिहार पहले आता है, B I M A R U, बीमारू बोलते हैं, B I M A R U, Bihar हो गया, उसमें मध्य प्रदेश हो गया, ये हो गया, असम हो गया और राजस्थान हो गया और उत्तर प्रदेश हो गया। इसको बीमारू राज्य बोला गया। इसका प्रति व्यक्ति आय काफ़ी कम है दोस्तों। तो इसमें बिहार जो है, बिहार की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है, मात्र संतावन सौ रुपये प्रति वर्ष है। कितना है दोस्तों बिहार की प्रति व्यक्ति आय? मात्र fifty seven hundred rupees per year, fifty seven hundred rupees per year. किसकी प्रति व्यक्ति आय दोस्तों? बिहार की संतावन सौ रुपये प्रति वर्ष। बिहार की प्रति व्यक्ति आय कितनी है दोस्तों? तो संतावन सौ रुपये प्रति वर्ष। कितनी है दोस्तों? संतावन सौ रुपये प्रति वर्ष। ये सबसे कम है पूरे देश में। क्या है दोस्तों? सबसे कम है। लेकिन बिहार में यदि बात करें तो पटना जिला की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है। तो देश में बिहार की सबसे आय कम है, इसलिए इसको कहाँ रखा गया है दोस्तों? बीमारू राज्य की श्रेणी में रखा गया। बीमारू शब्द इसलिए दिया गया कि ताकि उससे राज्य को एहसास हो कि आपका, आपके लिए गलत वर्ड का प्रयोग किया जा रहा है, आप रोगग्रस्त हो गए हैं, ताकि आप इसको सुधार सकें। तो फिर चलते हैं हम अपने अगले सेगमेंट पर। ये रहा आपके बीच दोस्तों, ये ये छूले आसमां जिंदगी की तलाश न कर। जी हाँ दोस्तों, मोटिवेशनल शायरी का अब सेगमेंट आपके बीच आ गया। छूले आसमां जमी की तलाश न कर, छूले आसमां जमी की तलाश न कर, जी ले जिंदगी खुशी की तलाश न कर। छूले आसमां जमी की तलाश न कर, जी ले जिंदगी खुशी की तलाश न कर, तकदीर बदल जाएगी खुद ही तेरे ऐ मेरे दोस्त, तकदीर बदल जाएगी खुद ही तेरे ऐ मेरे दोस्त। टोपर बनना सीख ले वजह की तलाश न कर, टोपर बनना सीख ले वजह की तलाश न कर, टोपर बनना सीख ले वजह की तलाश न कर, तकदीर बदल जाएगी खुद ही मेरे दोस्त, तकदीर बदल जाएगी खुद ही मेरे दोस्त, टोपर बनना सीख ले वजह की तलाश न कर। छू ले आसमां जिंदगी की तलाश न कर, छू ले आसमां जिंदगी की तलाश न कर, जी ले जिंदगी खुशी की तलाश न कर, तकदीर बदल जाएगी ऐ मेरे दोस्त, टोपर बनना सीख ले वजह की तलाश न कर, टोपर बनना सीख ले वजह की तलाश न कर। जी हाँ दोस्तों, अब यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के बीच शेयर कर दें और चैनल पर नए हैं तो MajorTarget चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल का एकमात्र उद्देश्य है बिहार में टॉपर्स देना, बिहार में टॉपर्स देना। तो फिर आपसे अगले अंक मिले, मिलेंगे। आपका होस्ट और दोस्त आर के भारती आपसे विदा लेता है इसी उम्मीद के साथ कि काफ़ी अच्छे प्रश्नों के साथ फिर एक बार आपके बीच उपस्थित होंगे।